वोटर कार्ड नहीं है तब भी डाल सकते हैं वोट बस होने चाहिए ये पहचान पत्र वोट डालने के लिए पोलिंग बूथ पर वोटर आईडी कार्ड और वोटर स्लिप ले जाना जरूरी होता है लेकिन अगर आपके पास voter ID card नहीं है तो भी आप vote डाल सकते हैं चुनाव आयोग लगातार प्रयास करता है कि ज्यादा से ज्यादा नागरिक अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकें हाला कि बिनाव voter ID vote डालने के लिए जरूरी है कि आपका नाम voter के और पर voting list में शामिल हो अगर आपका नाम voter list में शामिल है तो निर्वाचन अधिकारी के सामने आपको अपनी पहचान साबित करनी होती है ताकि आपकी पहचान पर कोई सवाल न खड़ा हो और निर्वाचन अधिकारी आपको अपने voting अधिकार का प्रयोग करने दें अपनी पहचान साबित करने के लिए आप अपनी इन फोटो ID का प्रयोग कर सकते हैं पासपोर्ट ड्राइविंग लाइसेंस के इंद्र या राज्य सरकार की किसी नौकरी का सर्विस आइडेंटिटी कार्ड टन कार्ड आधार कार्ड बेंक या पोस्ट ओफिस की पासबुक नाशनल पॉपुलेशन रजिस्टर एंपी आर के तहेत रेसिस्टेंस जीन आइडे की फायर आर जी आल का जारी किया हुआ स्मार्ट अकर्ड महत्मा गांधी राश्रेगरामीन रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा MNREGA का कार्ड फोटोग्राफ लगा हुआ पेशन डॉकिमेंट्स रम मंत्राले का जारी किया हुआ हिल्थी शिवरेंज कार्ड चुनाव आयो की जारी की हुई फोटो वोटर स्लिपिस के अलावा विद्धायक और सांसब्ड MLA, MP और MLC को जारी किये गए अधिकारिक आइडे कार्ड के और पर कर सकते हैं, हाला कि इनके आलावा बिजली का बिल, राशन कार्ड, किराय की पर्ची या घर के कागजा, गाडी के काग्यों का प्रयोग आइडेंटिटी प्रूप के और पर माईये नहीं होता, अगर आपका नाम वोटर लिस्ट से गायब हो, हर पोलिंग स हो जाता है कि उसका नाम वोटर लिस्ट में है, यह पर्ची, किसी भी माईये वोटर आइडी के साथ मिलकर वोटर कार्ड का काम करती है, अगर किसी को वोटर स्लिट नहीं मिलती तो वे ओनलाइन सर्च कर सकते हैं, या फिर हेल फ्लाइन के जरिये जान सकते हैं कि उनका नाम रेजिस्टर्ड है या नहीं अगर किसी नागरे के पास वोटर आईडी नहीं है तो वे चुनाव आयोग द्वारा ने धारत किये गए डॉक्यूमेंट्स का इस्तिमाल कर वोट डाल सकता है